Hello friends, Divine Lights Association team के logical reasoning सेगमेंट में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज logical reasoning सेगमेंट के अंतर्गत हम जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं उसका नाम है सीक्वेंशियल puzzle. जी हाँ, ये वो टॉपिक है जिससे आप बहुत ज़्यादा घबराते हैं, लेकिन यकीन मानिए आप इस टॉपिक को आराम से सॉल्व कर लेंगे। जी बिल्कुल, हर बार आप इस बात में हमसे हार जाते हैं, इस बार भी हम आपको हराने के लक्ष्य को लेकर के ही साथ आए हैं और हम उसमें ज़रूर से ज़रूर कामयाब होंगे। और इसके अलावा मेरा एक लक्ष्य और भी है, वो ये है कि एग्ज़ाम में भी आप ऐसा कर पाएंगे, ये आपको प्रूव करना। और ऐसा तभी हो पाएगा जब हम डिफरेंट डिफरेंट सीक्वेंशियल पजल्स को लेकर के आपके पास आएंगे। ठीक है, तो चलिए ये वाला puzzle आप सॉल्व करिए। यहाँ पे लिखा हुआ है study the following information carefully to answer the given questions. ठीक है, देखिए क्या आपको यही करना है जो इसमें लिखा हुआ है। इसमें क्या लिखा हुआ है? Study the following information carefully to answer the given questions. क्या यही आपको करना है? अरे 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 नहीं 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 नहीं, अगर ये आपने किया तो इसका मीनिंग ही गलत हो जाएगा। तो ऐसा ना हो कि सारे के सारे जो आंसर्स हैं वो रॉन्ग हो जाएं, क्योंकि ये तो puzzle है, अनसीन पैसेज तो नहीं है ना। इसमें हमें क्या करना पड़ेगा? अरे यस, बिल्कुल सही फरमाया आप सभी लोगों ने। इसमें हमें जो इंफॉर्मेशन दी हुई है उसको लॉजिकल ऑर्डर में अरेंज करना पड़ेगा, तब जाकर के आप इसे सॉल्व करेंगे। ठीक, तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है eight persons are going to attend seminar on two different date, thirteenth and twenty eight of the four different months starting from March to June. <coughs> ठीक है, आठ लोग हैं वो सेमिनार अटेंड करने वाले हैं, जा रहे हैं। एक, अ, हर कोई तेरह तारीख को या अट्ठाईस तारीख को अटेंड करने जाता है सेमिनार को, और ये जो दो तारीख हैं वो अलग-अलग मंथ की हैं, महीने की हैं। मार्च से लेके स्टार्ट हो रहा है महीना और जून तक चल रहा है, यानी मार्च, अप्रैल, मई, जून, इन चार महीनों में ये लोग ऐसा करते हैं। ठीक, चलिए फर्स्ट कंडीशन है only three persons attend seminar between V and U who goes in the month which has even number of days. ठीक है, देखो <coughs> वी और यू के बीच में तीन लोग सेमिनार अटेंड करते हैं और यू कब जाता है? इवन नंबर के महीने के दिन में। ठीक, अब देखो इवन नंबर के महीने कौन कौन से हैं यहाँ पे? अप्रैल और जून। तो हमें ये देखना है कि वी कब अटेंड कर रहा है सेमिनार। ठीक है, मान लो कि थर्टींथ मार्च को अटेंड करे तो यू कब जाएगा? तीन लोग हैं तो फिर देखो 28 मार्च, फिर 13 अप्रैल, फिर आ जाएगा 28 अप्रैल, तब तो मई आ जाएगा। तो अब ऐसा तो नहीं हो सकता है। अच्छा, अब हम ऐसा करते हैं, जो वी है उसको 28 मार्च को अटेंड करा के देखते हैं, तब वो यू कब आता है। देखो 28 मार्च को अगर वी अटेंड कर रहा है तो देखो 13 अप्रैल, फिर 28 अप्रैल, फिर 13 मई। अब 28 मई को तो you attend नहीं करेगा सेमिनार। चलिए अब हम वी को क्या करते हैं, 13 अप्रैल को अटेंड करवाते हैं सेमिनार। ठीक है, जब वी 13 अप्रैल को करेगा तो यू का देखते हैं क्या हाल होता है। बच्ची कौन कौन सी डेट? 28 अप्रैल, फिर 13 मई, फिर आया आपका 28 मई, फिर you attend करेगा कब? 13 जून को। ठीक है, तो अप्रैल और जून इवन डेज के महीने हैं। ठीक है, तीस तीस दिन होते हैं दोनों महीनों में। ठीक, तो यानी कि वी 13 अप्रैल को सेमिनार अटेंड कर रहा है और यू 13 जून को। ठीक है, ये क्लियर हो गया यहां तक। चलिए नेक्स्ट कंडीशन पे, more than four percent attend seminar after P. जो पी है ना उसके बाद चार से ज्यादा लोग सेमिनार अटेंड करते हैं। तो यानी कि सीधी सीधी बात अगर हम ये ले लें, चार से ज़्यादा कोई सर्टन नंबर तो दिया नहीं है, तो हम ऐसा भी मान लेते हैं कि जो पी है वो कब सेमिनार अटेंड कर रहा है? 13 मार्च को। ठीक, next, only two persons attend seminar between P and T who attend seminar on an even number of date. देखो P और T के बीच में दो लोग सेमिनार अटेंड करते हैं। मान लो कि जो P है वो 13 मार्च को अटेंड कर रहा है, <coughs> ठीक, फिर अट्ठाईस मार्च, ठीक, फिर तेरह अप्रैल, और अब आ गया अट्ठाईस अप्रैल, ठीक है। जो टी है वो कब अटेंड कर रहा है? अट्ठाईस अप्रैल को, ठीक है। पी कब अटेंड कर रहा है? तेरह मार्च, ठीक। Next, we attend seminar immediately after R but not in the same month, ठीक है। तो जो वी है वो आर के ठीक बाद सेमिनार अटेंड कर रहा है, तो यानी कि वी तेरह अप्रैल को कर रहा है तो आर कब सेमिनार अटेंड करेगा? अट्ठाईस मार्च को, ठीक है। तो देखो डेटा में क्या क्या किसके किसकी डेट निकली, पी तेरह मार्च हो गया, आर अट्ठाईस मार्च को, ठीक, फिर वी हो गया तेरह अप्रैल को, फिर टी हो गया अट्ठाईस अप्रैल को, चार लोग ये हो गए, ठीक है। चलिए next, Q and W attend seminar on the same date but in different months, ठीक। Q and W same date को सेमिनार अटेंड करते हैं लेकिन डिफरेंट मंथ्स में करते हैं, ठीक है। Next, more than one person attend seminar between S and W. जो एस और डब्ल्यू हैं <coughs> उनके बीच में एक से ज्यादा लोग सेमिनार अटेंड करते हैं। आप देखो सीधी सीधी बात है, जो एस है वो तेरह मई को करेगा, ठीक। अब क्यू आएगा वो कब करेगा? अट्ठाईस मई को करेगा। फिर जो डब्ल्यू आएगा कब करेगा? अट्ठाईस जून को करेगा, ठीक है। Next, U and T don't attend the seminar in same month. जो यू है और टी दोनों अलग-अलग महीनों में सेमिनार अटेंड करते हैं, ठीक। तो इससे निकल गया पूरा आपका डेटा, वो इस तरह से निकला दोस्तों, देखिएगा, मिलाइएगा अपनी शीट से सॉल्यूशन। पी है वो तेरह मार्च को, अ, सेमिनार अटेंड करता है, क्या ये सही है आपका? Very good. Are जो है वो अट्ठाईस मार्च को अटेंड कर रहा है, क्या ये सही है? Very good. Next, we तेरह अप्रैल को अटेंड कर रहा है सेमिनार, ये ठीक लिखा है आपने?
चलिए नेक्स्ट, टी 28 अप्रैल को, ये ठीक है? चलिए बिल्कुल सही, फैंटास्टिक। Now S, ये 13 मई को सेमिनार अटेंड कर रहा है, आपके हिसाब से भी यही है? Very good, fantastic. Now Q जो है वो 28 मई को सेमिनार अटेंड कर रहा है, ये ठीक है? चलिए बिल्कुल ठीक है, वेरी गुड, हम जीत गए। यू 13 जून को सेमिनार अटेंड कर रहा है, या ये सही है आपके उसमें शीट में? चलिए वेरी गुड। जो डब्ल्यू है वो 28 जून को सेमिनार अटेंड कर रहा है, क्या ये सही है? वेरी गुड ना, फैंटास्टिक। चलो डेटा का मिलान भी हो गया। अब चलते हैं हम क्वेश्चंस पर। पहला क्वेश्चन है, who attend the seminar on 28 मई। जो 28 मई की तारीख है उसको कौन सेमिनार अटेंड कर रहा है? वेरी गुड, आंसर आपका बिल्कुल सही है, Q. Next, we attend seminar on which month. जो वी है किस महीने को सेमिनार अटेंड कर रहा है? वेरी गुड, अप्रैल, बिल्कुल ठीक। Next question, how many persons are going to attend seminar between Q and R. Q और आर के बीच में कितने लोग सेमिनार अटेंड करने के लिए जा रहे हैं? आर कब अटेंड कर रहा है? वेरी गुड, 28 मार्च को। और क्यू कब अटेंड कर रहा है? 28 मई। तो ऐसे में हुए कितने लोग? 3 लोग, ठीक। Next, which statement is true about W. W के विषय में कौन सा कथन सत्य है, आपको यहाँ पे ये बताना है। ये तो आप आराम से कर लेंगे। Option A, W attend seminar on odd date, क्या ये सही है? नहीं। Next, W attends the seminar on a month which has even number of days. W उस महीने में सेमिनार अटेंड करता है जिसके दिन इवन नंबर के होते हैं, ठीक है, 30 दिन होते हैं, ऐसा कुछ है? गलत है। चलिए मई हो गया, ठीक है, नहीं नहीं ये सही है। Next, only 2 persons are attending the seminar between T and W, क्या ये सही है? नहीं। Next, Q attend seminar immediately before W, क्या ये सही है? गलत है। और नेक्स्ट है none of the above given option is correct.
कौन सा वाला सही लगता है? W attend seminar in a month which has even number of days, ये जो स्टेटमेंट है वो बिल्कुल सही है। ठीक है, वेरी गुड, आप लोगों ने बिल्कुल सही जवाब दिया। इवन हम अटक गए थे, इसलिए देखा आप लोगों की जीत हुई, ये प्रूव हो गया है। अब चलिए लास्ट सवाल पे आते हैं। हमारा लास्ट सवाल है, which of the following combination is not correct. कौन सा कॉम्बिनेशन है ऐसा है जो बिल्कुल सही नहीं है? Option A P thirteenth March, क्या ये गलत है? नहीं। Option B Q twenty eight में, क्या ये गलत है? नहीं। Option C U thirteenth June, क्या ये गलत है? नहीं। Next option D V twenty eight April, क्या ये गलत है या सही है? और नेक्स्ट ऑप्शन सुन लीजिए, एस थर्टींथ में, क्या ये गलत है या सही है? कौन सा कॉम्बिनेशन आपको गलत लग रहा है? बिल्कुल सही, वी ट्वेंटी एट अप्रैल, ये महीना तो इसने बिल्कुल ठीक लिखा है लेकिन डेट गलत है। We attend किया था सेमिनार कब? थर्टींथ ऑफ अप्रैल को, इसलिए यहाँ पे इनका जो ये हो जाता है, डेट हो जाता है, वो गलत हो जाता है। इस तरह से ये कॉम्बिनेशन को भी यहीं पे जी बिल्कुल ठीक फरमाया, खारिज किया जाता है। तो चलिए दोस्तों, ये जो सेगमेंट है वो यहीं पर इसी सवाल के साथ खत्म हुआ। लेकिन फ्रेंड्स, हम आपसे एक रिक्वेस्ट ज़रूर करेंगे, वो ये कि आप सभी लोग इस सेगमेंट को दिल खोल करके एंजॉय कीजिए और साथ ही इसे उन लोगों तक ज़रूर से ज़रूर पहुंचाने की पूरी कोशिश कीजिएगा। <coughs> My most dearest of the dearest friends, जो लोग इंटरनेट फैसिलिटी का लाभ नहीं उठा पा रहे हैं, है ना, तो इसी छोटे से रिक्वेस्ट के साथ हम आप सभी के ढेर सारे प्यार, जुनून, जज्बात और कड़ी मेहनत के साथ साथ आप सभी की उस कोशिश को भी दिल से सलाम करना चाहेंगे जिसकी बदौलत ना सिर्फ आप सभी नई नई ऊंचाइयों को छू रहे हैं, बल्कि साथ ही आप सभी हर क्षेत्र में अपनी योग्यता का परचम लहरा पाने में भी भली भांति सक्षम हैं। तो दोस्तों, इसी बात के साथ और इसी गर्व की भावना को अपने मन में संजोए हुए पूरी डिवाइन लाइफ एसोसिएशन टीम की ओर से हम आप सभी को कहना चाहेंगे दिल से प्यार भरा नमस्कार।